So Hello Everyone, यह है TVS Motor के Quarter 1 के Result तो यहाँ पर इस Share के Total Income से शुरू करते हैं तो यहाँ पर जो Share के Total Income Generate होई थी वो यहाँ पर 6,030 करोड होई थी जो बढ़कर अब 7,275 करोड हो गई है यानि Income इसमें अच्छी खासी Generate होने को मिली है आगे Share के हम Expenses की भी बात करते हैं तो जो Share के Total Expenses थे वो Yearly Basis में 5,598 करोड थे जो बढ़कर अब 6,665 करोड हो गए है यानि Income के साथ-साथ Expenses भी यहाँ पर बढ़ते वे देखने को मिला है Total Comprehensive Income यानि कि कितना Loss हुआ है वो देख लेते हैं तो यहाँ पर 295 यहाँ पर Loss था जो बढ़कर अब 440 करोड हो गया है यानि Company को इतना Loss हुआ है आगे हम इस Share के Earning पर Share की बात करते हैं तो यहाँ पर आगे 6.75 पैसे इस Share का Yearly Earning था जो बढ़कर अब यहाँ पर 9.84 पैसे के राउन यहाँ पर हो गया है तो अगर आपके पास यह Share है तो आप देख लीजे इसका प्राइस लेवल तो अभी यहाँ पर माइनस में ज़ल रहा है काफी जादा Breakout देखने को मिला है तो अभी Buy करने के लिए अच्छा Moment है यानि कि अभी आपको Low Price में यहाँ पर जो है Share मिल जाएगा तो अगर आप इस Share को यहाँ पर Buy करना चाते हैं तो Buy भी कर सकते हैं नहीं तो अगर आप चाहे इस Share को यहाँ पर जो है अपने Own Risk में Long Term की Perspective से भी यहाँ पर Hold कर सकते हैं